हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सभी का मेरे इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, अभी सुबह का टाइम हो रहा था तो अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े सात और मैं नहा धोकर आ चुकी हूँ और आज मैं सुबह जल्दी उठी थी तो मेरा सारा काम भी जल्दी हो गया है। और काम जल्दी इसलिए हो जाता है क्योंकि बच्चों का स्कूल अभी नहीं है, हालाँकि मंडे से उनका स्कूल जो है वो खुलने वाला है। तो अभी तो फ़िलहाल आज स्कूल नहीं था और मंडे से स्कूल है, तो इसीलिए सुबह सुबह जो है नाश्ते का टेंशन नहीं होता है, बच्चों को रेडी करने का टेंशन नहीं हो रहता है। तो सारे काम जल्दी से फटाफट से निपट जाते हैं और आराम से सुबह मेरा काम होता है। तो फ्रेंड्स, अभी मैं यहाँ पर नहा चुकी हूँ। सुबह सुबह का, का सारा काम, घर की सफाई वगैरह सारा चीज़ हो चुका है और बच्चे अभी जस्ट सो के उठे हैं अभी अभी और वे लोग अभी खेल रहे हैं और मैं अपना काम कर रही हूँ यहाँ पर। तो सारे कपड़े मैं यहाँ पर धो के सूखने के लिए यहाँ पर डाल रही हूँ तार में और सारे कपड़े जब सूख जाएंगे, हालांकि धूप निकल गई है लेकिन उतनी अच्छी धूप नहीं थी। और आज जो है मतलब रात में ना, जैसे कि आप यहाँ पे ज़मीन देख सकते हो गीली है और रात में बारिश हुई थी, सुबह भोर के टाइम में भी बारिश ही हो रही थी और अभी जो है सुबह धूप निकल चुकी है। आ, उतना तेज़ धूप नहीं था, हल्का फुल्का तो तेज़ धूप था और गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे फिर से दोबारा से बारिश होने वाली है। तो सारे कपड़े मैंने यहाँ पर तार में सूखने के लिए छोड़ दिए हैं। उसके बाद मैं चली जाती हूँ घर और घर में यहाँ पर मैं थोड़ा सा तैयार हो लेती हूँ और नहाने के बाद जो है तैयार क्या मतलब वही बाल में कंघी वगैरह कर लूँगी, मांग वगैरह भर लूँगी। और सुबह का काम जब जल्दी ख़त्म हो जाता है ना तो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, तो बहुत मूड फ्रेश लगता है, शांत लगता है बिल्कुल माहौल। और अभी भी मुझे वैसा ही लग रहा था। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा अपने बालों में कंघी कर लेती हूँ और उसके बाद मुझे सुबह की पूजा भी करनी है। बच्चे भी खेल रहे हैं घर पे ही, हस्बैंड जी मार्केट गए हैं सब्ज़ी वगैरह लाने के लिए। उसके बाद मैं यहाँ पर मांग में थोड़ा सिंदूर भर लेती हूँ और उसके बाद जो है यही मेरा डेली रूटीन का मेकअप होता है, ऐसा कोई हाई फाई वाला मेकअप नहीं करती हूँ मैं। और उसके बाद यहाँ पर मैं कर देती हूँ मंदिर की थोड़ी सी सफाई और बच्चे भी खेल रहे थे यहीं पे। और सफाई क्या, यहाँ वैसे तो मंदिर मेरा साफ़ ही रहता है, लेकिन रोज़ पूजा करने से पहले हल्का सा मैं एक कपड़े को गीले कपड़े से मतलब पोंछ देती हूँ, क्योंकि जो अगरबत्ती वगैरह हम लोग जलाते हैं ना तो उसकी जो राख होती है वो गिरती है तो और पंखे की हवा के वजह से ना उड़ने भी लगती है।
उसके बाद यहाँ पर मैं देखिए आ गई थी इधर आँगन में यहाँ पे लाल वाला फूल है। तो जितना भी रोज़ मेरा फूल खिलता है, मैं एक आध छोड़ के सारे तोड़ लेती हूँ और भगवान जी के चरणों पर चढ़ा देती हूँ। और यहाँ पर देखिए आज इतना ही था और इसको ही मैं ले चलती हूँ पूजा के लिए। उसके बाद मैं यहाँ पर जला देती हूँ दिया। और सुबह सुबह अगर भगवान को दो अगरबत्ती ना जलाया जाए, भगवान को थोड़ा सा याद ना करा जाए तो फिर हमारे दिन की शुरुआत बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। और अभी यहाँ पर देखिए मैं कर लेती हूँ अपनी पूजा और यहाँ हो गई है मेरी पूजा। उसके बाद अभी ना फ्रेंड दोपहर का टाइम हो रहा था और मैंने सुबह पहनी थी सूट और लेकिन दोपहर होते होते इतनी ज़्यादा गर्मी हो गई थी ना कि मुझे वो जो मैंने सूट पहना था ना उसको खोलना पड़ा था क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी और लंबा आस्तीन का है मतलब उस कुर्ती का ना आस्तीन जो है वो लंबा था तो और बच्चों को मुझे अभी नहलाना भी था तो इस वजह से मैंने आ, सूट को चेंज कर लिया। अभी यहाँ पर देखिए आइसक्रीम वाले भैया आए थे तो बच्चे आइसक्रीम खा रहे थे और उसके बाद अभी मैं बच्चों को लगा देती हूँ दोपहर का खाना क्योंकि खाना खाने का भी टाइम हो रहा था और बच्चे अभी नहा चुके हैं, दोनों बच्चों को मैंने नहला दिया है और मैंने सूट चेंज कराना क्योंकि बच्चे जब नहाते हैं ना, वैसे तो जब मैं नहाती हूँ उसी टाइम गर्मियों में बच्चों को मैं नहला देती हूँ लेकिन बच्चे इतनी ज़्यादा शरारत करते हैं ना नहाने के टाइम में कि मेरे सारे कपड़े गीले हो जाते हैं। तो इस वजह से मैंने सारी चीज़ें सोचकर और फिर मैंने सूट को चेंज कर लिया है। यहाँ पर मैंने आज बनाई थी मैं दाल, भात और करेले की भुजिया और आलू की सूखी सब्ज़ी। तो करेले की भुजिया तो बच्चे नहीं खाते हैं तो सूखी सब्ज़ी और दाल चावल दे दिया है मैंने बच्चों को। उसके बाद यहाँ पर देखिए अभी शाम का टाइम हो रहा था, इवनिंग का, और बच्चों का ट्यूशन का टाइम हो रहा था और मौसम इतना ज़्यादा ख़राब हो रखा है ना, पूरे चारों तरफ़ ना मतलब एक पत्ता भी नहीं डोल रहा है मतलब पत्ता भी नहीं हिल रहा है, इतनी ज़्यादा मतलब गर्मी है, बिल्कुल भी हवा नहीं चल रही है और बहुत ज़्यादा बच्चों को परेशानी हो रही है और लाइट भी ना अप डाउन अप डाउन आ रहा है, जा रहा है, आ रहा है, जा रहा है बार बार। तो बच्चों को मैं थोड़ा सा कंघी वगैरह कर देती हूँ और मैं अभी जाऊँगी बच्चों को ट्यूशन छोड़ने के लिए। और अभी का मौसम बिल्कुल ऐसा लग रहा था ना जैसे बारिश आने से पहले जो उमस वाली गर्मी होती है ना, बिल्कुल वैसा ही हो रहा था। तो बच्चों यहाँ पर देखिए इसका जो बैग है ना, ये अपना जो बैग का चेन है ना, इतनी बार ये लगाता है, खोलता है ना कि ये उसको स्लिप कर देता है। तो अभी मैं यहाँ पर इसका चेन ही ठीक कर रही थी और अभी यहाँ पर मैं इसका चेन ठीक कर देती हूँ। उसके बाद मैं चली जाती हूँ बच्चों को ट्यूशन छोड़ने के लिए। और बच्चे, हालाँकि बच्चे चले जाते हैं लेकिन मेरा मन नहीं मानता है क्योंकि रोड में बच्चों को अकेले छोड़ना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। और यहाँ पर देखिए मैं बच्चों को गई थी ट्यूशन छोड़ने और वहीं पे मैं अटक गई क्योंकि बहुत तेज़ आंधी, तूफ़ान और फिर बारिश भी स्टार्ट हो गई।
और अभी मैं आपसे मिल रही हूँ डायरेक्ट रात के टाइम में और अभी यहाँ पर मैं बना रही हूँ रात का डिनर। और डिनर में आज है चना दाल का जो तड़का होता है ना वो और सिंपल सी प्लेन रोटी मैं बनाऊँगी। तो यहाँ पर सारी रोटियाँ मेरी बन चुकी थी, बस कुछ ही बची थी। तो फटाफट से मैं अपना काम कर लेती हूँ और अब मतलब बारिश तो आई, लेकिन बारिश बंद होने के बाद ना फ्रेंड्स और ज़्यादा गर्मी हो गई थी। और उसके बाद यहाँ पर देखिए मैं दाल में तड़का लगा रही थी तो सूखी मिर्च, तेज़पत्ता, जीरा वगैरह सारा चीज़, सारी चीज़ें डाल के कड़ी पत्ता वगैरह और वैसे तो मैंने दाल में प्याज, टमाटर, मसाले सब कुछ डाल दिए थे, बस तड़का लगाना बाकी था। और इसमें अब जो है लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा कलर के लिए मैं डाल दूँगी। और यहाँ पर मेरी दाल जो है बनकर रेडी है तो रात का डिनर मेरा बन गया है। और इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ और थैंक यू, बाय बाय.
वीडियो खत्म।